Hello and welcome you all. doston, इस video में हम लोग जानने वाले हैं कि kitne Number Tak ka waiting train ticket book karna chahie या कौन सा ट्रेन टिकट बुक करना चाहिए जो confirm हो जाए या जिसे confirm होने के चांसेस ज़्यादा हों। इस video में मैं जो भी बताने जा रहा हूं वो आपके ट्रेन टिकट बुकिंग में, खास करके वेटिंग टिकट बुकिंग में आपको ज़रूर हेल्पफुल रहेगा। लेकिन दोस्तों, मैं ये सब अपने एक्सपीरियंस के ऊपर बता रहा हूँ, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि ये पक्का नियम है और ऐसे ही होने वाला है, थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है। वेटिंग टिकट का confirm होना कई बातों पर निर्भर करता है, जैसे आप किस रूट के लिए टिकट ले रहे हैं। अक्सर बड़े शहरों की तरफ जाने वाली ट्रेनें भीड़ चलती हैं, जैसे दिल्ली और मुंबई की तरफ जाने वाली ट्रेनें अक्सर भीड़ चलती हैं और इनमें आपको लंबा वेटिंग देखने को मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि वेटिंग ये confirm नहीं होता है, ये वेटिंग भी confirm होते हैं। उसके बाद से आप कितनी दूरी के लिए वेटिंग टिकट ले रहे हैं, जैसे अगर आप लंबी दूरी के लिए वेटिंग टिकट ले रहे हैं तो इस टिकट के confirm होने के चांसेस थोड़ा कम होते हैं और कम दूरी के जो टिकट होते हैं उसके confirm होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वैसे ही आप वेटिंग टिकट यात्रा से कितने दिन पहले ले रहे हैं, अगर ट्रैवल में ज़्यादा समय है तो उस वेटिंग टिकट के confirm होने के ज़्यादा चांस होंगे और अगर ट्रैवल में कम समय है तो उस वेटिंग टिकट के confirm होने के कम चांस होंगे। उसके बाद से आप कौन सा वेटिंग टिकट ले रहे हैं, स्लीपर क्लास का ले रहे हैं या एसी क्लास का ले रहे हैं, फेस्टिवल का सीज़न तो नहीं चल रहा है या भीड़ भाड़ वाला सीज़न तो नहीं चल रहा है, या आप किस कैटेगरी का टिकट ले रहे हैं, जैसे आपका जो वेटिंग टिकट ले रहे हैं वो rlwl है या gnwl है या tqwl है या pqwl है। तो दोस्तों, आपके टिकट का confirm होना इस बात पर भी निर्भर करता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे फैक्टर हैं जिस पे निर्भर करता है कि आपका वेटिंग टिकट confirm होगा या नहीं होगा। दोस्तों, मैं इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैं आपको कुछ नंबर बता रहा हूं। अगर आपको इतने Number Tak ka waiting ticket मिलता है तो आप इसको बुक कर सकते हैं और इस टिकट के confirm होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके देख लेते हैं। एक बात और दोस्तों, मैं आज यहाँ पे सिर्फ स्लीपर क्लास के टिकट के बारे में बताने जा रहा हूँ। एसी क्लास के टिकट के लिए अगले video में मैं बताऊंगा कि kitne Number Tak ka waiting ticket book karna chahie. अगर आप किसी बड़े रेलवे स्टेशन से वेटिंग टिकट बुक कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे GNWL, rlwl, pqwl, tqwl। तो अगर आपके यात्रा में एक महीने का समय है और आप gnwl वाला वेटिंग टिकट बुक कर रहे हैं तो अगर वेटिंग 30 से लेकर के 40 के बीच में है तो इस टिकट को आपको तुरंत बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि इतने Number Tak ka waiting ticket normally confirm हो जाता है।
अगर इससे ज़्यादा वेटिंग है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कंफर्म नहीं होगा। जैसे 40-50 Number Tak है या 60 Number Tak है तो मेरा मतलब ये नहीं है कि ये कंफर्म नहीं होगा, वो भी हो सकता है। लेकिन जो 30 से लेकर के 40 के बीच में के gnwl वाले वेटिंग होते हैं ये नॉर्मली कंफर्म हो जाते हैं। वैसे ही अगर आपके यात्रा में एक महीने का टाइम है और आपका जो वेटिंग मिल रहा है वो rlwl मिल रहा है तो आप rlwl वाले 20 से लेकर के और 30 तक के वेटिंग को बुक कर सकते हैं, क्योंकि ये टिकट भी एक महीने के अंदर कंफर्म हो जाते हैं या कंफर्म होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। वैसे ही अगर आपके यात्रा में एक महीने का समय है और आपको pqwl वाला वेटिंग टिकट मिल रहा है तो अगर 15 से लेकर के और 20 के रेंज में आपको मिलता है ये वेटिंग टिकट तो आप इसे भी बुक कर सकते हैं। इसके भी कंफर्म होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये नंबर थोड़ा ऊपर नीचे हो सकते हैं। अगर आपके यात्रा में 15 दिन का समय है और gnwl वाला वेटिंग टिकट 15 से लेकर के 20 के बीच में मिलता है तो आप इसे बुक कर सकते हैं। इस टिकट के भी कंफर्म होने के चांसेस होते हैं। उसके बाद से अगर आपका waiting ticket rlwl वाला है और ये आपको 10 से लेकर के 15 के बीच में मिलता है तो आप इसे बुक कर सकते हैं, ये भी कंफर्म हो सकता है। वैसे ही अगर आपका waiting ticket tqwl है तो आप इसको 8 से लेकर के 12 के बीच में मिल रहा हो तो आप इसे बुक कर सकते हैं, ये भी कंफर्म हो सकता है। अगर आपके यात्रा में एक सप्ताह का समय हो और gnwl वाला वेटिंग टिकट 15 के नीचे मिलता है तो आप इसे बुक कर सकते हैं। rlwl वाला वेटिंग टिकट 10 के नीचे मिलता है तो आप बुक कर सकते हैं और pqwl वाला वेटिंग टिकट 8 के नीचे मिलता है तो आप इसे बुक कर सकते हैं। तो इतने Number Tak के वेटिंग टिकट के कंफर्म होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अगर आपके यात्रा में मात्र 24 घंटे का समय हो तो gnwl वाला वेटिंग 5 तक आप बुक कर सकते हैं और rlwl, pqwl और tqwl वाला वेटिंग टिकट आप 3 Number Tak book कर सकते हैं, ये कंफर्म हो सकते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि कुछ दिन पहले एक व्यूअर ने मुझसे कमेंट किया था कि उनका वेटिंग टिकट 14 है और 24 घंटे के अंतर्गत ही उनको यात्रा करना है। तो वेटिंग टिकट 14 था और वो 24 घंटे के अंतर्गत ही वो कंफर्म हो गया था। मैंने उनसे पूछा था तो उन्होंने बताया कि मेरा टिकट कंफर्म हो गया। तो दोस्तों कभी-कभी ज़्यादा वेटिंग भी कंफर्म हो जाते हैं। कभी-कभी आपने नोटिस किया होगा कि जो बहुत लंबे वेटिंग होते हैं, यानी 100 या 100 से ज़्यादा वेटिंग होते हैं, वो भी कंफर्म हो जाते हैं। क्योंकि दोस्तों जब बहुत ज़्यादा वेटिंग हो जाता है तो रेलवे की तरफ से एक्स्ट्रा कोचेज भी लगा दिए जाते हैं, जिससे जो ज़्यादा वेटिंग वाले टिकट्स होते हैं वो भी कंफर्म हो जाते हैं। दोस्तों ये रेलवे का निर्णय होता है। I hope कि वीडियो अच्छा लगा होगा। आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.